हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का Rekha ki duniya में। और काफ़ी टाइम से सोच रही हूँ आज क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, क्योंकि सर्दियाँ थोड़ी थोड़ी ख़त्म होने लगी हैं और जो सब्जियाँ हैं ना, हरी सब्जियाँ, उनसे मन ज़रा सा ऊबना शुरू हो गया है, क्योंकि भाई विंटर इस बार बहुत ज़्यादा रही और हम लोगों ने हरी सब्जियाँ बहुत खाई, तो इसलिए हरी सब्जियों से ना थोड़ा थोड़ा मन ऊब जाता है कभी कभी खाते खाते। और रहे दाल चावल, तो दाल चावल तो सभी के फेवरेट होते हैं, लेकिन रोज़ नहीं खाए जाते हैं, तो इसीलिए आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ अलग तरह की अपने किचन में कड़ी। तो इसके लिए मैंने यहाँ तैयारी कर ली है, कुछ तड़का चॉप कर लिया है, साथ में ले ले रही हूँ यहाँ बेसिक मसाले सिर्फ तीन तरह के, जिसमें हल्दी पाउडर है, रेड चिली पाउडर है, साथ में लिया है मैंने धनिया पाउडर। और आज जो कड़ी बनने जा रही है ना, इसे आप बहुत कम टाइम में बनाकर खा सकते हैं। आपको पकौड़े बनाने के झंझट नहीं है, कुछ भी झंझट नहीं है, आज सारे झंझट से मैं आपको मुक्त करने वाली हूँ कड़ी के लिए, क्योंकि कड़ी जो लवर होते हैं ना, उनको कड़ी बस जल्दी से मिल जाए, पकने की देर नहीं होती कि कड़ी जल्दी से बस आ जाए बर्तन में। तो चलो आज वही तरीका लेकर आई हूँ। तो मैंने यहाँ पैन में लिया है लगभग एक कप बेसन होगा ये, और इसी के साथ मैं यहाँ तीन बड़े चम्मच, अगर आप मेजरिंग कप करेंगे दही का तो मैंने लगभग डेढ़ कप यहाँ पे दही लिया है। और बस इसको अच्छे से फेंटेंगे, इतना अच्छे से फेंटना है कि दही बिल्कुल भी रहना नहीं चाहिए, मतलब जो मोटे मोटे हल्के हल्के लम्स होते हैं ना, वो नहीं रहने चाहिए। इससे क्या होगा, हमारे कड़ी के फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो मैंने यहाँ सरसों का तेल गरम कर लिया है और इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून मेथी दाना, एक टीस्पून जीरा, साथ में लहसुन, हरा मिर्च और इसी के साथ मैंने डाल दिया है हरा प्याज। हरी प्याज बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है कड़ी में। और साथ में हाफ प्याज मैंने लंबी लंबी चॉप करके डाल दी है, लाल वाली। और अब डालेंगे हम मोटे कटे हुए दो आलू हैं मीडियम साइज़ के, आलू ज़रूर डालिएगा, इससे आपको पकौड़े डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही आलू भुन जाएगा ना, इसका टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाता है, पकने के बाद बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट टेस्ट हो जाता है आलू का। तो यहाँ ले रही हूँ मैं फ्रेश मटर, अगर आप फ्रोजन ले रहे हैं तो उसे हल्का सा उबाल के लीजिएगा, क्योंकि उसका टेस्ट जो रहता है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो यहाँ मटर को भी हम साथ में ही फ्राई कर लेंगे इसके। और अब डाल देंगे सारे मसाले बेसिक वाले जो भी हमने घोल के रखे हुए थे। चौथा कोई भी मसाला मैंने नहीं लिया है, सिर्फ तीन तरह के मसाले हैं इसमें। और यहाँ पे आपको नमक नहीं ऐड करनी है बिल्कुल भी, मसाले को अच्छे से चिटकाना है, अच्छे से भूनना है, एकदम जैसे खुशबू निकल जाए मसाले की। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है दही और बेसन का बैटर। अब बैटर जैसे ही हम डालते हैं ना, कई लोग कहते हैं कि दही की जो कड़ी रहती है वो हमारी फट जाती है, लेकिन यकीन मानिए बिल्कुल भी नहीं फटेगी। आपको इसी तरह से कड़ी बनानी है दही की।
तो अब
डाल दिया है हमने यहाँ पे पानी, जितनी गाढ़ी पतली आपको पसंद है उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। जितना पानी रहेगा, जितनी ज़्यादा देर उठेगी कड़ी हमारी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो चलिए इसे हम बिल्कुल कंटिन्यू चलाते रहेंगे बिना रुके, जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता है। और ये देखिए कड़ी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ गया है। तो मटर वाली कड़ी तो मैंने आप सबसे कई बार शेयर की है, लेकिन आज जो आलू वाली कड़ी शेयर कर रही हूँ ना, इस कड़ी को आप लोग ज़रूर बनाकर खाना। तो मैंने साथ में यहाँ पे नमक ऐड कर दिया लगभग दो टीस्पून और अच्छे से इसे फिर से हम कंटिन्यू चलाएँगे और बस इसे छोड़ देंगे। अब बिल्कुल स्लो फ्लेम कर देंगे गैस की और इसे पकने देंगे लगभग आधे घंटे तक। आधे घंटे के बाद हमारी कड़ी बहुत बढ़िया से पक जाएगी। तब तक मैंने इधर राइस भी पका लिया था। तो बॉइल्ड राइस बनाया है आज। सबको एकदम गाँव वाला कड़ी चावल मैं खिलाने वाली हूँ, जैसे हम लोग गाँव में खाते हैं। क्योंकि ज़्यादातर हम रेस्टोरेंट में या घर में बनाते हैं तो चावल अक्सर हमारा जीरा राइस रहता है या ऑयली रहता है। तो यहाँ कड़ी का कलर आप देख सकते हैं। कलर देख के ही आपको पता लग रहा होगा कड़ी एकदम पककर तैयार हो गई है और इसकी खुशबू जो मुँह में पानी ला रही है ना, लाजवाब है, बस रुका नहीं जा रहा। तो ऊपर से मैंने लगा दिया है इसमें एक बहुत ज़बरदस्त सा तड़का, जिसमें है कश्मीरी लाल मिर्च, सूखी मिर्च और थोड़ी सी हींग डाल दी थी मैंने। तो एकदम यहाँ पे शादियों वाली कड़ी बनकर तैयार हो गई है और गर्मा गर्म राइस है यहाँ पे मार निकला हुआ। और मैं इसे सर्व कर रही हूँ जल्दी जल्दी से क्योंकि मुझसे रुका नहीं जा रहा है। कड़ी जब बन जाती है ना तो बस मन करता है जल्दी से खा लो। तो जितने भी कड़ी लवर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और गर्मा गर्म ये कड़ी की रेसिपी बनाकर ज़रूर खाइएगा। तो चलिए मैं इसे एंजॉय करने चलती हूँ, बेटे को खिलाने चलती हूँ, आप लोग इसे ज़रूर बनाना। उसके बाद यहाँ काम सारा हो गया था, सब सारे काम हो गए थे, किचन विचन का पूरा क्लीनिंग कर दी थी, खाना वाना खिला दिया था दोनों को, हस्बैंड को भी, बाबू को भी। और फिर मैं भी अपना खा पी के आ गई थी, सारा क्लीनिंग हो गई थी और अब चलती हूँ, आप सबसे विदा लेती हूँ। मिलती हूँ एक और रेसिपी में, अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, मस्त रहिएगा। रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाय बाय दोस्तों।